शाही पनीर, मटर पनीर खाना भूल जाएंगे अगर आप एक बार घर पे मटर मखाना की ये सब्जी बनाएंगे। एकदम शाही, एकदम टेस्टी और एकदम क्रीमी बनके ये रेडी होती है और बहुत ही जल्दी बनती है और एकदम आसान तरीके से घर पे पड़े सामान से ही बनके ये रेडी हो जाती है। और फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इतनी बढ़िया बनती है। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मटर मखाना बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल मखाना लिया है, बड़ा वाला, और छोटा वाला बाउल मटर लिया है। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई डाल रखेंगे और उसमें डालेंगे अपने मखाने और इनको बढ़िया सा रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के बाद हम इन्हें ठंडा करेंगे, लेकिन रोस्ट करने के बाद हम थोड़ा चेक कर लेंगे, अगर मखाना अच्छे से टूट रहा है तो समझिए हमारा मखाना अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब इन्हें निकालेंगे एक प्लेट में और इन्हें हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। वैसे ही हम उसी कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा ऑयल और उसमें डालेंगे देसी घी का एक चम्मच भर के और इसको पिघलने देंगे। जैसे ही देसी घी पिघल जाएगा उसके अंदर हम ऐड करेंगे कुछ खड़े मसाले, दालचीनी, चार हरी इलायची, लौंग, काली मिर्च और दो तेज़पत्ता। अब इनको मैं गरम तेल में डाल के बढ़िया सा भून लूँगी। जैसे ही इसकी अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच भर के ज़ीरा। और फ्रेंड्स ज़ीरे को भी बढ़िया से भून लेंगे और भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप किया हुआ प्याज। और जब प्याज इसमें हम ऐड कर लेंगे, हम प्याज को बढ़िया सा भूनेंगे। लगभग जब भी हल्का सा इसको हम जब ये हल्का सा पिंकिश कलर पे हो जाएगा तब तक हम इसको बढ़िया सा भूनते रहेंगे। फ्रेंड्स ये सब्जी इतनी बढ़िया बनती है और एकदम हलवाई स्टाइल में आपको भी मैं सिखाऊंगी। और उसके बाद मैं आपको इसमें से थोड़ी सी एक हलवाई की टिप दूंगी जिससे हलवाई एकदम टेस्टी और क्रीमी बनाते हैं। तो देखिए प्याज हमारे बढ़िया से भुन चुके हैं। अब इसके अंदर हम कुछ और स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो, तो मैंने बारीक बारीक कट करके थोड़ा सा मैंने इसमें लिया था लहसुन, तो हम लहसुन ऐड करेंगे, बारीक कट किया हुआ है, एकदम चॉप किया हुआ है। और अदरक वो भी चॉप करके लेंगे, हरी मिर्च लेंगे दो से तीन, वो भी चॉप करके, और इनको बढ़िया सा मिक्स करते हुए हल्का सा इनको भी हम सोटे कर लेंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे रफली चॉप किए हुए टमाटर। अब इनको भी हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक, ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो बढ़िया से गल जाएं। कभी भी आप टमाटर डालें सब्जी में तो उसके बाद नमक ज़रूर डालेगा, इससे टमाटर बढ़िया से गल जाते हैं। तो अब इनको भी चलाते हुए बढ़िया सा हम भून लेंगे और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे काजू। काजू मैंने एक कटोरी ली है, इसमें से मैं आधे अभी डालूंगी और आधे हम इसमें डालेंगे बाद में। तो देखिए आधे मैंने रख दिए हैं। अब इनके बाद मैं इनको अच्छे से मिक्स कर दूंगी जो कि मसाले के अंदर बढ़िया से भुन जाएं। अब इनको भूनते हुए बढ़िया से हम जो ये मसाले हैं इनमें से हम जो काजू हैं वो वो निकाल लेंगे, थोड़ा सा मसाला भी निकाल लेंगे। इसको मैं रखूँगी साइड में। इसके बाद मैं इसको ग्राइंड करके बढ़िया से इसमें डालूंगी। अब जो मटर थे वो डाल के हम इसको बढ़िया सा भून लेंगे। जब तक भूनेंगे, जब तक मटर अच्छे से गल जाएंगे तब तक हमें इसे बढ़िया सा भूनना है। और जो काजू बचे हुए थे अब वो डालेंगे। अब वो डाल के भी हम इसे चलाते हुए बढ़िया सा भून लेंगे।
अच्छे से भूनना है ताकि जो मटर और जो काजू हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। अब जो ये मसाला मैंने साइड में निकाला था, अब हम इसको डालेंगे मिक्सी के जार में। हमें इसे एकदम से महीन पीसना है, एकदम ग्राइंड करना है, एकदम पेस्ट बनाना है इसका बढ़िया सा। और उसके बाद जो पेस्ट है ये हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो पेस्ट हमारा बनके एकदम से रेडी है। देखिए इसका टेक्सचर कैसा है, बिल्कुल आपको भी ऐसा ही बिल्कुल महीन पीसना है। और इसको भी हम ऐड करेंगे अपने ये जो मसाले भुन रहे थे इसके अंदर, और बढ़िया सा डाल देंगे इसके अंदर। हम सारा डाल के इसको भी हम बढ़िया सा हल्का सा भून लेंगे। अब उसके अंदर ऐड करेंगे कुछ स्पाइसेस, हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर। अब इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च बढ़िया से कलर के लिए। अब इसको हम अच्छे से चलाते हुए बढ़िया से मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे ताकि जो हल्दी का और उसका कच्चापन है वो दूर हो जाए। अब डालेंगे कसूरी मेथी, हाथों में डाल के बढ़िया से क्रश करके डालेंगे। इससे कसूरी मेथी से बहुत बढ़िया बढ़िया फ्रेगनेंस आती है और बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और काफ़ी अच्छे टेस्ट देती है इसके अंदर। आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत बढ़िया लगती है। अब इसको भी हम मिक्स करके इसके अंदर ऐड कर लेंगे थोड़ा सा पानी। जितना आपको पानी चाहिए आप इसके अंदर डाल के उतना ही पानी डाल के आप इसको बढ़िया से पका लेंगे। लगभग दस से पंद्रह मिनट हम पकाएंगे इसको ढक के। ढकने के बाद जब पक जाएगा तो ये मैंने मलाई ली है घर की, दो चम्मच बड़े वाले। अब इसको भी डाल के हम इसको बढ़िया सा चलाते हुए अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। एकदम बढ़िया से मिक्स करने के बाद हम इसे अच्छा पका लेंगे। जैसे ये तेल छोड़ देंगे मसाले तो समझ लीजिएगा कि हमारा मसाला पक के एकदम से रेडी है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे भुने हुए हमारे मखाने। तो चलिए अब इसके अंदर ऐड कर देते हैं मखाने। हमेशा जब भी आप मखानों की सब्जी बनाएं तो हल्का सा इन्हें ड्राई रोस्ट कर लीजिए, नहीं तो जैसे हलवाई डीप फ्राई करते हैं आप डीप फ्राई भी नहीं कर सकते हैं। तो देखिए एकदम बढ़िया से मिक्स कीजिए इसको अच्छे से। तो हमारी सब्जी बन गई है, बहुत ही बढ़िया बन गई है, रेडी हुई थी फ्रेंड्स। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है। अब लास्ट में हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और उसके बाद डालेंगे खूब सारा हरा धनिया, जो कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है और सब्जी बन के बहुत बढ़िया तैयार होती है। अब हरा धनिया के डालने के बाद हम इसे ढक के दो से तीन मिनट पका के सर्व कर लेंगे। बहुत बढ़िया बनी सब्जी बनी थी। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए कितनी क्रीमी और कितनी बढ़िया लग रही है एकदम। आप चाहे तो इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमें थोड़ी सी ये ऐसी अच्छी लगती है इसलिए हमने थोड़ी सी गाढ़ी ही रखी थी। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारी सब्जी, ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत बढ़िया बनी थी, बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चों को ये काफ़ी पसंद आई थी। अगर आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।